तक हुए तो लोगों की आखे फट गई विश्व नतमस तक हुआ उन्होंने देखा कि सौरे गाता जो छुपी थी जो भीमा कोरे गाउं छुपा हुआ था इतियास वाज जागर हुआ है और उसने ऐसा इतियास बन चाया कि जो लोग पेश्वाई विवस्ता को बनाने वाले जो उसके पोशक थे जो उसके समर्थक थे उनके यहां पर अपेंडिक्स का दर्थ चालू हुआ और उन्होंने दो हजार में वो घटना क्रम अंजाम दिया जिसके आतंक आप बया कर चुके हैं नमस्कार आप देख रहें NB News 24x7 निलम बोध के साथ सात्यों भारत के इतियास में एक गोरल साली गाथा जिसे की सोर्य दिवस के नाम से जाना जाता है जी हाँ वो इतियास जो स्वन अक्षरों में दर्ज होकर एक जन्वरी को सोर्य दिवस के नाम से पूरे भारत देश में जाना जाता है जी वर्त मानियुद में देखिए जो सोर्य दिवस से जो हमारा गौरव है और 1818 में जो घटना घटी और जिसने इतियास बदल दिया और तबी से मैं यह मानता हूं कि वो जो 56 इंच का जो मामला चल रहा है न यह वहीं से आता है लेकिन हमारे लोगों को इतियास में बताया है लेकिन यह जो 2000 में घटना घटी उसने उन लोगों के मनसूबों को दिखा दिया कि यह हमारे इतियास के साथ जिस तरह से खेल खेलवार करते हैं चेड़कानी करते हैं यह आमें दबाने के कोशिस करते हैं और उससे जो वह जो लावा था जो फूटा वह पूरे देश के अंदर उस इतियास को बच्चा बच्चा जान रहा है कि सौरे दिवस क्या था वो महारों 500 महारों ने 28,000 पेशवाओं को गाजर मूली के तरह काटा और अहां पंदाजा लगाएंगे कि 500 महारों ने अगर 28,000 पेशवाओं को मारा तो एक-एक हिस्ते में कितने आए यहां प पड़े हैं कि हम वास्तों में जिनको नहीं पता था उनको भी पता चला 2000 के बाद कि हम तो यार उस समास से हैं हम उस कुल से हैं हम उस वंज से हैं या हमारे पूरों जैसे रहे हैं जिनोंने 500 लोगों ने 28,000 पेशवाओं को गाजर मूली के तरह काटा इतियास बनाया आज उसके बारे में किताबे छपी हैं लेक लिखे गए हैं आज जगे जगे वीडियो हुई हैं और बात आज घरगर पहुंची है तो आज मैं वर्तमान परिवेक्ष में कहूंगा कि आपके चैनल के माद्यम से कि आप सभी साथी एक बार एक जनवरी को पहुंचें और उस गौ जनवरी दोजार पच्चिस को क्योंकि कल तो हम नहीं पहुंच पाएंगे लेकिन दोजार पच्चिस को एक जनवरी को इसी चैनल के माद्यम से हम वहीं से लाइव करके दिखाएंगे और वह उबलता खून भी दिखाएंगे और वह भीड भी दिखाएंगे वह नतमस्तक कर करा है सुन रहा है एक बार जाकर कर देखिए आपको पता चलेगा कि आपके पूरवज कैसे थे क्योंकि जिस तरह से 2018 में पूरे 2000 वर्स मतलब जो 200 साल का इत्यास था वो रचा गया था और तभी घटना पर करण तो पूरी घटना करम क्या था जिससे की लोग गौर्वान करें और हम यूं कहें कि किसी को शौरय इसको नाम दिया जाता है तो लोग दहल जाते हैं, डर जाते हैं, भाग जाते हैं, लेकिन मैं यहां से बताते में भी गारों महसुस करता हूं कि मेरे उन पूरवजों ने, मेरे उन योदाओं ने, उनको 28,000 पेशवाओं को जो दमन कारी थे, जो हमें दबाने आये थे, जो हमें मारने आये थे, उनको गाजर मुली की तरह काटा, अब आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि वो जो घटना करम था, वो घटना करम उस विवस्ता के खिलाव था, वो पेश्वाई जो विवस्ता थी, उसके खिलाव मामला था, और ये बहादुरी की गाथा, ये जो हमारे लोगों ने लिखी है, ये से 2018 आया और 200 साल का जब इतियास आया तो इतियासिक जो मूमेंट बना क्योंकि मैं मानता हूं कि 2010-2011 के बाद से जो सोशल मीडिया का जब जमाना आया उससे बहुत क्रांती का आगाज हुआ 2013-14-15-16 तो यह जो मूमेंट था इसमें जगे-जगे बाबा साब के प्रोग्राम ह से लोगों को पता चलने लगा और जब जैसे लगा कि 200 हमारी 200 मतब साल आ रही है कि दो जारा ठारा जब आया तो अपार भीड जिसको कहें कि जैसे कुम का मिला तो कुछ भी नहीं है उसके आगे वह उस तरह की जब भीड वहां पहुंची नत्मस्तक हुए तो लोगों की आ प्यास बन चाया कि जो लोग पेश्वाई व्यवस्ता को बनाने वाले थे जो उसके पोशक थे जो उसके समर्थक थे उनके यहां पर अपेंडिक्स का दर्थ चलू हुआ और उन्होंने 2000 में वो घटना करम अंजाम दिया जिसके आतंक आप बया कर चुके हैं लेकिन मैं यह कहूंगा कि उस घटना करम को पढ़िये देखिये समझाइए और अपने बच्चों को समझाइए आपके बच्चा का शोशन नहीं होगा यह मैं विश्वास के साथ कहता हूँ क्योंकि मुझे पता होना चाहिए कि मेरे पूर्वजों ने राज किया है तो मैं राज की तरह ब क्या सरचा है तो मेरा बच्चा किसे से दबने वाला नहीं है वो मूत और जवाब देगा अज भी हम देखते कि तमाम बहुजन समाज के युवा सैकड़ों की संख्या में जे लोग के पीछे सड़ रहे तो क्या बात है कि आज जो एक सांसकर्तिक परिवर्तन होना चाहिए देश में वो नहीं हो रहा है और उसी का कहीं न कहीं खामिया जा आज तक लोगों को बुखतना पड़ा तो क्या लग रहा है इस देशा में लोग किस तरह बढ़ना चाहिए देखिए ये निश्चित रूप से है कि 2018 में जो इस तरह का नरसंगार हुआ जिस तरह की घटना क घटाया इन्होंने कि जिससे वो डर गए लेकिन उन्हों का एक उदेश्य था कि हमें दबाया जाए हमारे लोगों को केस के माद्यम से पसा कर कि और जो भोला होला समाज उसको दूर रखा जाए लेकिन मैं आपके चैनल के माद्यम से कह रहा हूं कि 2018 में जिस तरह के हम उपस्तिती है उससे ज्यादा दोजार पच्चीस में आपको नजर आएंगे और मैं एक ही वो करूँगा निवेदन एक ही संदेश है कि सौदिन बकरी के जीवन जीने से अच्छा है एक दिन शेर का जीवन जीया जाए क्योंकि हमेशा इतियास आपका लिखा जाएगा जो आवाज उठाता है उसका लिखा जाएगा जो उस दिशा में बढ़ेगा जिस दिशा में हमारे महापुर्ष बढ़े थे और अपने गौ कि हम डरने वाले नहीं हैं आये मुँ तोड़ जवाब देंगे बुलुड का जवाब भुलुड जवाब पत्थर से देंगे चिंता नहीं आगे और रचने यहां पे हवाय बदल जाती है और हम अगर अपनी पर आएं तो भीमे कोरे कोरे गाउं रच देते हैं तो दूर रही है सक्वीधानने वालों और याद कर लिजए यह निश्यत में रूप से हैं और आपके चैनल के माद्मिल से आखरी एक संदेश दूँगा उन लोगों को जो एक धर्म के अनुसार देश को बनाना चाहते हैं क्योंकि वो लोग इस बात को भी याद करें कि धर्म के अनुसार राष्ट नहीं बनता है अगर ऐसा होता तो इस विश्व में 10-12 देश ही होते धर्म के अनुसार बनते तो मैं पूरी मंदार से आपको आगा करते हुए कह रहा हूं